हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ अनू स्वागत है आपका अपने चैनल अनूस पैशन में आज की वीडियो किचन वेस्ट पार्ट वन में मैं आप से यूजड टी लीव्स के बारे में बात करने वाली हूँ जैसा की आप देख पा रहे हैं यह यूजड चाई पती है जो चाई बनाने की बात बच जाती है और जिसे हम ऐसे ही फैंग देते हैं यह तीन से चार दिन की इकठी की हुई चाई पती है अगर आपको घर में यूजड चाई पती नहीं मिल पाती है तो आप नस्दीक से किसी भी चाई की दुकान से चाई पती को ले सकते हैं क्योंकि चाई की दुकान में शाम तक धेर सारी चाई पती निकल कर आती है और वो दुकान वाले इस चाई पती को वेस्ट समझ कर ऐसे ही फेंग देते हैं इसमें आप जो ग्रीन टी और हर्बल टी बैक्स भी यूज़ कर सकते हैं अब बात करते हैं कि चाई पती में ऐसा क्या है कि इसे हम अपने प्लांट्स की मिटी में यूज़ करें इसमें NPK यानि की Nitrosan, Phosphorus और Potassium पाया जाता है Nitrosan 4%, Phosphorus 0.25% और Potassium भी 0.25% पाया जाता है सबसे ज्यादा इसमें Nitrosan पाया जाता है Nitrosan पोदों में नई पतियों को लाने में नई शूट्स को लाने में हेल्प करता है इससे जो नई शाखाएं ब्रांचीज निकल कर आती है वो भी Healthy निकल कर आती है चाय पत्ती मिटी को Acidic बनाती है Acidic Soil से प्लांट्स खाद को सई डंग से यूज़ करने में सक्षम हो जाते है जितने भी Flowering Plants हैं उन सब को Acidic Soil बहुत पसंद आती है जब चाय पत्ती पड़े पड़े Decompose हो जाती है तो हम जब भी कोई भी खाद डालते हैं तो उस खाद को प्लांट की जड़ तक पहुंचाने में चाय पत्ती मदद करती है इससे मिटी में नमी को रोगने की और Oxygen को सोखने की पावर बढ़ जाती है जिससे मिटी में केंचियों की संख्या बढ़ जाती है और Flowers के कलर भी बहुत अच्छे हो जाते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने चाय पत्ती को 4-5 बार पानी से धो लिया है तांकि इसमें से दूद और मीठे के अंश अच्छी तरह से निकल जाएं ये जो आप अद्रक देख रहे हैं वो मैंने हाथ से निकाल दी है और चाय पत्ती को दूप में सूखने के लिए रख दिया है दूप बहुत तेज है जिससे 2-3 दिन में ही ये चाय पत्ती बिल्कुल ड्राई हो गई है अब इस सूखी हुई चाय पत्ती को आप स्टोर करके रख सकते हैं इसकी कोई एकस्पाइरी डेट नहीं होती ये देखिए मैंने इसे एक कंटेनर में भरकर रख लिया है आप जब चाहें इसे यूज कर सकते हैं पोट के किनारों से मिट्टी को हटा दिया है और एक चमच चाय पत्ती इसमें डाल कर उपर से फिर से मिट्टी डाल दी है क्यूंकि ये चाय पत्ती डीकंपोज नहीं हुई है इसलिए ऐसा करने से मिट्टी में फंगस नहीं लगेगी हम जब भी मिट्टी के उपर कोई खाट डालते हैं तो उसका पूरी तरह से डीकंपोज होना जरूरी होता है पर जब भी हम कोई भी ऐसी चीज मिट्टी में डालते हैं जो पूरी तरह से डीकंपोज नहीं हुई है तो यह सबसे सही तरीका है कि आप पोट के किनारों से मिटी को हटा दें या छोटा सा गड़ा बना कर उसमें उस चीज को डालें और उपर से फिर से मिटी से ढख दें ऐसा करने से वो चीज मिटी में पड़े पड़े डीकंपोज होती रहेगी और एक सलो रिलीज फर्टिलाइजर के जैसे प्लांट को पोशन देती रहेगी मैं हर साथ दिन के बाद एक चम्मत चाय पती इसी तरीके से अपने सभी फ्लावरिंग और वेजिटेबल पॉट्स में डालती हूँ ये मेरा देसी रोज का प्लांट है और पूरा प्लांट कलियों से भरा हुआ है आप भी इस फ्री के फर्टिलाइजर को प्लांट में यूज करें और पोदों और वातावरन दोनों को ही हल्दी बनाएं अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा क्योंकि आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है और इसी तरह मैं आपके लिए जानकारी से भरपूर वीडियो लाती रहूंगी और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ में लगे हुए बेल आइकन बटन को जरूर दबाएगा तांकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शियर कीजिएगा तैंक यू